नमस्कार बच्चों, आज हम चर्चा करने वाले हैं कि आरपीएससी के सिलेबस में, खासकर हिंदी के सिलेबस में, आप कौन-कौन से विषय हैं जो अगर अभी भी सही से पढ़ लें, क्योंकि टाइम बहुत कम बचा है, अगर अभी भी सही से पढ़ लेते हैं, सही से रिवीजन कर लेते हैं, तो इन विषयों से अच्छे खासे आपके प्रश्न कंप्लीट हो जाएंगे। अच्छा, दो बातें हैं। सबसे पहला, ये विषय आसान है तो इनको पढ़ना बहुत आसान होगा। अगर आपने अभी तक ये सारे विषय नहीं पढ़े हैं, ये है, और अगर आपने अभी तक ये विषय नहीं पढ़े हैं तो पढ़ना आसान हो जाएगा। अगर आप पढ़ चुके हैं तो रिवीजन करते रहिए इन विषयों का, क्योंकि इन विषय से अच्छे खासे प्रश्न पूछे जाते हैं। पढ़ना क्यों आसान है? क्योंकि बहुत आसान आसान से प्रश्न बन जाते हैं, ये टॉपिक आपके बड़े आसान हो जाएंगे। चलिए सबसे पहले ये देख लेंगे कि आपको ये तो पता होगा बच्चों, सिलेबस आपने देखा ही है। सिलेबस आपका तीन भागों में बटा हुआ है। सबसे पहला भाग कौन सा है? आपका व्याकरण। व्याकरण आपने देखा ही है भाई, व्याकरण वाले भाग में हम चर्चा करेंगे, माफ़ी, व्याकरण वाले भाग में हम देखेंगे कि कौन-कौन से आपके विषय हैं जो महत्वपूर्ण हैं। इसके बाद हम आ जाएंगे साहित्य पर। साहित्य का भी देख लेंगे कौन-कौन से विषय महत्वपूर्ण हैं और किन से ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नोत्तरी आती है। इसके बाद हम देखेंगे आपका शिक्षण शास्त्र। ऐसे विषय बच्चों रखे गए हैं आपके इस पीपीटी में जिनसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न बने हैं और जिनको अगर आप अभी भी पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इनसे प्रश्न कैसे बन रहे हैं और इनको कैसे तैयार किया जाए, इनके नोट्स कैसे बनाए जाएं। कोशिश कीजिए अगर ये विषय आपसे खुद से नहीं हो पाते हैं तो कोई भी यूट्यूब वीडियो देख लेने का और वहाँ से नोट्स बनाते चलिए, नोट्स बनाते चलिए, ज़्यादा से ज़्यादा इन विषयों पर एमसीक्यू करेंगे, टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले व्याकरण में देखते हैं। व्याकरण में भाई आपके कौन कौन से विषय महत्वपूर्ण हैं। व्याकरण में आपका सबसे पहले तो आ जाएगा वर्ण व्यवस्था। वर्ण व्यवस्था में भी क्या ध्यान देना है, स्वर एवं व्यंजन का वर्गीकरण और इनके उच्चारण स्थान। उच्चारण स्थान एकदम नहीं भूलें भाई, उच्चारण स्थान से अच्छे खासे आपके प्रश्न बन रहे हैं तो उन्हें एकदम नहीं भूलेंगे। उच्चारण स्थान अच्छे से याद कर लीजिए। और आपके कौन कौन से व्यंजन भाई संयुक्ताक्षर माने जाते हैं, किन्हें संयुक्त व्यंजन कहा जाता है, ये भी क्लियर कर लीजिएगा। आगे देखेंगे शब्दों का वर्गीकरण, इसमें आपका तत्सम तद्भव विदेशज आ ही जाएगा। तत्सम तद्भव समझना एकदम आसान है। विदेशज में क्या दिक्कत आती है ये नहीं पता होता कौन सा शब्द तुर्की का है, कौन सा फारसी का है और कौन सा किसी दूसरी भाषा का है जो हिंदी से उधार में लिया गया जिसे हम प्रयोग कर रहे हैं। यहाँ से भाई ये शब्द आया, एक शब्द का आप प्रयोग करते हैं बाल्टी। बाल्टी किस भाषा का शब्द है अगर आपको पता है तो ज़रूर कमेंट करके बताएं। शब्द रचना में देखेंगे, शब्द रचना में आपका संधि, समास, उपसर्ग और प्रत्यय। उपसर्ग और प्रत्यय आसान से विषय हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें इन पर करने की एमसीक्यू। उसके बाद आपका आता है संधि और समास। संधि में बच्चों कोशिश करें, अगर संधि में दिक्कतें आ रही हैं तो आप कोई भी यूट्यूब वीडियो देखकर स्वर संधि कम से कम कंप्लीट कर लीजिए। भाई ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आपके कहाँ से आते हैं, स्वर संधि से आते हैं, तो इसमें गड़बड़ी नहीं होगी। स्वर संधि वाला विषय कंप्लीट कर लीजिए। समास में आपको आइडिया है ही, समास वाले प्रश्न बहुत ज़्यादा कठिन तो आ नहीं रहे हैं, आसान आसान से प्रश्न आ रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, समास की परिभाषा देख लीजिए, छह भेद देख लीजिए, उसके बाद हर भेद के हिसाब से प्रैक्टिस करते रहिए।
आगे देखेंगे शब्द ज्ञान में आपके विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, अनेकार्थक शब्द, तीनों शब्द क्या करने हैं, तीनों शब्दों से जुड़ी हुई ज्यादा से ज्यादा करनी है प्रश्नोत्तरी। बताया जाएगा कि कौन कौन से विषय की प्रश्नोत्तरी करें और किस किस विषय पर आपको छोटे छोटे नोट्स बनाने हैं। नोट्स ऐसे नहीं बनाएंगे कि कोई नई रजिस्टर लेकर आए और वहां पर पहले पेज से शुरुआत किया। कोई भी रफ पेज उठाइए, उसी को ही नोट्स बना लीजिए। तीन चार रफ पेज उठाएंगे, उन्हीं में आपके ये विषय हो जाएंगे कंप्लीट। आगे देखेंगे वाक्य शुद्धि और आपका शब्द शुद्धि। भाई वाक्य शुद्धि शब्द शुद्धि से प्रश्न भर भर कर आते हैं। दूसरी समस्या कहाँ आती है, यहाँ पर आप प्रैक्टिस अगर नहीं करते तो दिक्कतें होती हैं। वाक्य शुद्धि वाले प्रश्न कैसे होंगे, वाक्य आपने देखा, आपको आइडिया लग जाएगा कि वाक्य में कहाँ कहाँ है गड़बड़ी। तो क्या करें, एमसीक्यू करते रहें, प्रैक्टिस करते रहें वाक्य शुद्धि पर। शब्द शुद्धि वाले जो प्रश्न आप प्रैक्टिस करते हैं उनके शब्दों को एक पेज में साइड से लिखते रहिए। जैसे कि आपने लिखा कि भाई आशीर्वाद क्या है, लिखा हुआ है आशीर्वाद गलत। अगर हमने कहा कि आशीर्वाद गलत लिखा हुआ है तब आपको क्या करना है, ये ध्यान देना है। अगर आशीर्वाद गलत लिखा है तो उसका सही रूप क्या होगा। अब आते हैं मुहावरे और लोकोक्तियों पर। मुहावरे लोकोक्ति वाले विषय बच्चे बहुत बार पढ़ना छोड़ देते हैं और ये विषय क्या है, मुहावरे लोकोक्तियां पक्का होता है एक नंबर आएगा, फिर भी अगर आप छोड़ रहे हैं तो गड़बड़ी है। बच्चों मुहावरे लोकोक्तियां चाहे तो कोई यूट्यूब वीडियो, चाहे क्या करें, हज़ार मुहावरे पाँच सौ मुहावरे गूगल करेंगे, अच्छे खासे मुहावरों की पूरी लिस्ट आ जाएगी, लोकोक्तियों की लिस्ट आ जाएगी। एक बार मुहावरों पर नज़र डालिए, उनके अर्थों पर नज़र डालिए और उन्हें वाक्यों में प्रयोग करके देखिए। वाक्यों में प्रयोग करेंगे, इस पूरी प्रक्रिया में ज़्यादा से ज़्यादा कितना लगेगा आपका, एक दशमलव पाँच, अर्थात क्या डेढ़ घंटे का टाइम लगेगा। आपको क्या करना है, पैंतालीस पैंतालीस मिनट डिवाइड करके पैंतालीस मिनट मुहावरे पढ़ लीजिए, पैंतालीस मिनट पढ़ लीजिए आप लोकोक्तियाँ, ये आपका विषय हो जाएगा कंप्लीट। अब आते हैं साहित्य पर। साहित्य आपका साहित्य सिलेबस में थोड़ा बड़ा रखा गया है। आपको क्या करना है, वो वो चीज़ें छांट कर रख दी गई हैं जिनसे प्रश्न भी आता है और जो अगर आप अभी भी तैयार कर लेते हैं, अगर आपने अभी भी इनकी पढ़ाई नहीं की है तो भी आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहला और सबसे आसान आपका नामकरण। साहित्य में आपने देखा होगा हिंदी साहित्य को चार भागों में विभाजित किया गया, आदिकाल है, भक्तिकाल है, रीतिकाल है, आधुनिक काल है। लेकिन दो बातें, सबसे पहले आपके भक्ति काल और आधुनिक काल के नामों में तो दिक्कतें आती ही नहीं हैं। भक्ति काल के नाम में लगभग लगभग सभी आचार्य सहमत हैं कि क्या नामकरण दिया जाना चाहिए। आधुनिक काल में सिर्फ शुक्ल जी आधुनिक काल को गद्यकाल कह, गद्यकाल कहने के पक्षधर थे। अब शुक्ल जी से गद्यकाल पता चला। अब बात कहाँ आती है नामकरण में, आपको क्या ध्यान देना है, आदिकाल का किस किस आचार्य ने क्या क्या नाम दिया, ऐसे ही रीतिकाल का कौन कौन से आचार्य ने क्या क्या नाम दिया। अब आप तैयार कैसे करेंगे, कोशिश कीजिए एक पेज लेंगे, छोटा सा पेज लिखना है, ए फोर साइज का, कोई भी खाली से शीट उठा लीजिए, उस पर आधे पेज में सिर्फ ये देख लीजिए आदिकाल का किसने क्या क्या नाम लिखा, किसने कहा अंधकार काल है, किसने कहा आदिकाल है, किसने कहा आदि काव्य है। अब ऐसे एक तरफ क्या लिखेंगे, सारे काल लिख लेंगे जो नाम थे, और दूसरी तरफ क्या लिखेंगे, नाम करता उनके कि भाई किसने क्या क्या नाम दिया। रीतिकाल के लिए भी आधे, बाकी जो नीचे का आपका आधा पेज बचा है क्योंकि लगभग सात आठ नाम मिलेंगे आपको। मान लीजिए सात नाम मिलते हैं आपको आदिकाल के जो अलग अलग आचार्यों ने दिए थे, आठ नाम मिल जाएंगे रीतिकाल के जो अलग अलग आचार्यों ने दिए थे। तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपका आदिकाल और रीतिकाल, उनका नामकरण क्लियर हो जाएगा। रीतिकाल में देख लें, रीति काव्य किसने कहा, रीतिकाल किसने कहा, अब कलाकाल किसने कहा, श्रृंगार काल किसने कहा, ये सारी चीज़ें देखते हुए चलेंगे। काल विभाजन में देख लीजिए भाई, काल विभाजन में शुक्ल की समय सीमा बच्चों को याद ही हो जाती है कि दस सौ पचास से तेरह सौ पचहत्तर है आदिकाल की समय सीमा, भक्ति काल की है तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ, फिर उसके बाद सत्रह सौ से उन्नीस सौ और फिर उन्नीस सौ से अद्यतन, क्लियर है। लेकिन इसके अलावा आपके आचार्य शुक्ल के अलावा नगेंद्र की पुस्तक में, नगेंद्र द्वारा संपादित पुस्तक में क्या समय सीमा मानी गई है और रामकुमार वर्मा जी ने क्या मानी है, मिश्र बंधुओं ने क्या मानी है, सबसे महत्वपूर्ण हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या मानी है। चार चीजें क्लियर कर लेंगे कि भाई मिश्र बंधु क्या मानते हैं, द्विवेदी जी क्या मानते हैं, इसके बाद आपके नगेंद्र की पुस्तक में क्या माना गया है। इतना क्लियर कर लेंगे तो भी क्लियर हो जाएगा। अब आ जाते हैं मिश्र, द्विवेदी, नगेंद्र आपके क्लियर हैं। आधुनिक गद्य का विकास थोड़ा देख लेंगे। विकास में आपको क्या ध्यान देना है, सबसे पहले देख लीजिए भारतेंदु युग, आपका भारतेंदु युग हुआ, फिर द्विवेदी युग देख लेंगे, द्विवेदी युग के बाद छायावाद, छायावाद के बाद आपका प्रगति प्रयोग, पांच देख लीजिए और पांचों का विभाजन देख लेंगे। उसके बाद आपकी आती है कहानियां। कहानियों में ये नहीं कहा जा रहा कहानी का परिचय पढ़ेंगे, कहानी जो आपके सिलेबस में लगी है चार कहानियां, उसने कहा था और परिंदे, कम से कम ये तो अच्छे से पढ़ लीजिए। बाकी की दो कहानियां भी अगर आप पढ़ पाते हैं तो हो जाएगा। कोशिश करें खुद से पढ़ने का, अगर खुद से नहीं पढ़ पा रहे हैं तो क्या करेंगे, कोशिश करें खुद से पढ़ने का, नहीं खुद से पढ़ पाए हैं तो कोई यूट्यूब वीडियो, सबसे सही ऑप्शन इस टाइम पे यूट्यूब फेमस है, तो यूट्यूब वीडियो देख लेंगे। इन कहानियों का भी समझ में आ जाएंगी चारों कहानियाँ। इसमें भी भाई उसने कहा था से आपके अच्छे खासे प्रश्न बनते हैं, तो गुलेरी की उसने कहा था भी सही से पढ़ लीजिए। अब आते हैं आपके अंतिम खंड पर जो है हिंदी का शिक्षण शास्त्र, हिंदी की पैडागॉजी। आपको क्या करना है, पैडागॉजी में भाषा कौशल सही से पढ़ लेंगे और छोटे-छोटे नोट्स बनाते हुए चलेंगे कि कौशलों की कैसे कैसे पहचान करें, कौशलों का बच्चों के जीवन में और आप बच्चों के जीवन में कैसे भाषा कौशल का प्रयोग कर रहे हैं। निदानात्मक परीक्षण देख लेंगे, उपचारात्मक शिक्षण देख लेंगे, भाषा शिक्षण में मूल्यांकन देख लेंगे, क्योंकि मूल्यांकन से अच्छे खासे प्रश्न बनते हैं तो मूल्यांकन वाला विषय नहीं छोड़ेंगे। भाई ये चारों पार्ट क्या है, बहुत महत्वपूर्ण है और इनसे प्रश्न बनते हैं अच्छे खासे। भाषा कौशल के लिए आपको छोटी सी ट्रिक मिल जाती है। कौन सी ट्रिक है आपकी? सुबोपाली। सुबोपाली अर्थात क्या, आपका सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, क्या बनाएगा, सुबोपाली बनाएगा। इससे आपका ये क्लियर हो जाएगा भाषा कौशल में कौन से चार तत्व आ रहे हैं, कौन सी चार बातें आती हैं। और भाई हिंदी पैडागॉजी समझने का सबसे आसान तरीका क्या है, सिर्फ ये याद रखिए कि आपको क्या करना है, बच्चों की समझ विकसित करनी है, बच्चों को रटाना नहीं है, बच्चों को मारना नहीं है, पीटना नहीं है, सिर्फ समझ विकसित करनी है। इस पर फोकस करेंगे कि तो पैडागॉजी वाले जो भी प्रश्न आ रहे हैं उनको आप आसानी से हल कर पाएंगे।
अब उम्मीद करते हैं बच्चों को ये विषय समझ में आ गए होंगे जो बहुत आसान से हैं, जिन पर आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें तो एग्ज़ाम के एग्ज़ाम के टाइम पे आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर भी नहीं रहेगा। एग्ज़ाम में ये प्रश्न आएंगे तो आपको डाउट भी नहीं होगा, डर भी नहीं लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपको नंबर भी मिलेंगे। चलिए बच्चों, कोशिश करेंगे एग्ज़ाम में अच्छा करने की। बाकी आप सभी से मिलते हैं क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। एग्ज़ाम के लिए सभी बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद बच्चों।